इंडिया के आसपास इतनी सारी ब्यूटीफुल कंट्रीज है जो इंडियन प्राइस पॉइंट और इंडियन बजट में इतनी अच्छी तरह फिट होती है कि हमें उसके बारे में जानकारी नहीं है ना। वो कभी-कभी मुझे सुन के ऐसा लगता है कि ये क्रिमिनल ऑफेंस होना चाहिए, क्योंकि हमें सिर्फ थाईलैंड और दुबई के बारे में ही हमेशा बताया गया है एज अ फॉरेन डेस्टिनेशन और उसके बियॉन्ड हमारी गाड़ी जाती ही नहीं है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे ब्यूटीफुल जगह पे लेके जाने वाला और उसकी जानकारी देने वाला हूँ जिसको आप देखते ही नेक्स्ट टाइम आराम से खुद से एक ट्रिप यहाँ पे ज़रूर प्लान करने का मन तो बन ही जाएगा। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए क्योंकि ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त और इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि फिलीपींस आता किधर है, वहाँ पे जाने का best time of the year क्या है और वहाँ पे जाने के लिए आपको क्या ऑप्शंस है। तो देखिए, फिलीपींस आता है साउथ ईस्ट एशिया में। ये एक आइलैंड नेशन है जिसमें more than seven thousand islands है। जी हाँ, आपने सही सुना, more than seven thousand unique islands है इस कंट्री में। The best time of the year to go to Philippines would be from the month of October to the month of May, जो एकदम ड्राई सीजन रहता है, एकदम क्लियर सीजन रहता है, तो आपको एंजॉय करने के लिए बहुत ईजी पड़ेगा, बारिश भी नहीं रहेगी। और अभी पहुंचने की जहां तक बात करूं तो देखिए, फिलीपींस because ऐसे जगह पे साउथ ईस्ट एशिया पे लोकेटेड है जो आपको सिंगापुर, मलेशिया और थाईलैंड से थोड़ा पास पड़ता है, सो आपको सबसे ईजीएस्ट ऑप्शन रहेगा कि आप वहां पे फ्लाइट पकड़ के जाइए। इंडिया से काफ़ी डायरेक्ट फ्लाइट्स भी जाती है जिसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ, बट ज़्यादा करके अगर आप इसको सिंगापुर या मलेशिया या इवन थाईलैंड के साथ क्लब कर पाओगे तो आपके ट्रिप के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। You can visit two countries easily within a very comfortable price point. तो नेक्स्ट अभी बात करते हैं वीज़ा का क्या बंदोबस्त है फिलीपींस जाने का। तो यहाँ पे आपको थोड़ा एक बैड न्यूज़ देना चाहूँगा कि फिलीपींस पे वीज़ा ऑन अराइवल नहीं है इंडियंस के लिए, पर वीज़ा मिलना कोई मुश्किल बात नहीं है। दो से आठ दिन लगता है प्रोसेसिंग टाइम, और अगर आपको एजेंसी के थ्रू जाएंगे, जो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा क्योंकि ये प्रोसेस थोड़ा सा अगर खुद से करोगे तो शायद लोगों के लिए कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। जब मैंने किया था मुझे भी मल्टीपल टाइम्स डॉक्यूमेंट्स वापस वापस जाके सबमिट करने पड़ रहे थे। तो इसके लिए मैं एजेंसी के थ्रू, जैसे मेक माई ट्रिप या अकबर ट्रैवल्स के थ्रू आप करोगे तो आपका वीज़ा स्टैम्प करके आपको पासपोर्ट रिटर्न मिल जाएगा within eight to ten days. But इसके अलावा जैसे कि मैं अभी आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, ये सारी लिस्ट है जो आपको लगेगी टू गेट your visa. तो अभी बात करते हैं कि फिलीपींस के ट्रिप में जाने के लिए आपको बजट वाइज क्या आपकी एक्सपेक्टेशन होनी चाहिए। तो फिलीपींस बहुत ही सस्ती कंट्री है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि फिलीपींस की कंट्री का अपना कन्वर्जन रेट अगर देखो करेंसी का, तो उनका एक पैसो हमारा लगभग एक रुपया चालीस पैसे की बराबरी करता है। So in terms of expenses ये बहुत ही सस्ती कंट्री है। तो अगर आप जा रहे हो तो मैं तीन कैटेगरी में इसको डिवाइड कर देता हूँ। एक है बजट ट्रैवलर, सेकंड है family and the third is luxury या हनीमून ट्रैवलर्स जो जाते हैं फिलीपींस में।
तो एज अ बजट ट्रैवलर अगर आप जा रहे हो तो आपको बेस्ट चीज़ ये है कि वहाँ पे आपको बहुत सारे बैकपैक हॉस्टल मिल जाएंगे, खाना पीना बहुत सस्ता है और इंटरनल ट्रांसपोर्टेशन इंडिया में जितनी सस्ती पड़ती है बाहर गाँवों में वैसा आपको पड़ेगा, बहुत ही चीप है। So you are looking at a budget of anywhere between two to two thousand five hundred rupees per day, which includes everything including your activities comfortably for Philippines. तो अगर सेकेंड सेगमेंट की बात करूँ तो वो है फैमिली ट्रैवलर्स या ग्रुप ट्रैवलर्स। तो अगर आप चार के ग्रुप में जा रहे हो तो आप कहीं भी एक्सपेक्ट कर सकते हो living at a decent three star hotel with eating local food या इंडियन फूड, साथ में ट्रांसपोर्टेशन एंड साइट सीइंग, आपको एनीवेयर बिटवीन दिन का five to eight thousand rupees depending on आप क्या टाइप का एक्टिविटीज प्लान करते हो आपको पड़ जाएगा। So keep that in mind. And lastly honeymoon या लग्जरी ट्रैवलर्स की बात करूँ तो क्योंकि ये ट्रैवलर्स को यूजुअली बजट की कोई कंस्ट्रेंट नहीं रहती है, but still if you are planning a honeymoon trip to Philippines, which I highly recommend, आपको एनीवेयर बिटवीन दिन का दस से बारह हज़ार रुपया पकड़ के चलना चाहिए, क्योंकि आप ज़्यादा करके मोस्टली थोड़े रोमांटिक से एक्सॉटिक लोकेशंस पे ज़्यादा रहना प्रेफर करोगे within that price point. Currency exchange जहाँ तक बात करूँ, आपको इंडिया में फिलिपीन पैसों इतने आसानी से नहीं मिलेंगे, but that should not be an issue, क्योंकि आप वहाँ पे यू एस डॉलर लेके जाइए, यू एस डॉलर वहाँ पे वाइडली एक्सेप्टेड रहता है एंड बहुत अच्छा आपको Currency Exchange रेट भी मिल जाएगा वहाँ पे जाने के लिए। सो आप यू एस डॉलर्स कैरी कीजिए, या तो जैसा मेरा ऑल टाइम फेवरेट है जो हमेशा मैं लोगों को एडवाइस करता हूँ कि आप फॉरेक्स कार्ड लेके जाइए या अपना क्रेडिट कार्ड लेके जाइए, that would be the best way to actually carry money and get a good conversion rate while you are swiping your card over there.
So so, अभी बात करते हैं कि आप जब फिलीपींस जाएंगे तो आप कहाँ कहाँ जा सकते हैं और क्या क्या देख सकते हैं। तो वैसे तो आप जब फिलीपीन पहुंचेंगे तो आप लैंड होंगे मनीला में, जो वहाँ की कैपिटल सिटी है। वहाँ पे आप दो दिन आराम से काट सकते हैं। वो एक बहुत बड़ी मेट्रोपॉलिटन सिटी है और बहुत सारी हिस्टोरिकल जगह भी है वहाँ पे एक्सप्लोर करने के लिए। उसके बाद में आप बोराकाई भी जा सकते हैं, वहाँ पे दो दिन काट सकते हैं। ये एक बहुत ही ब्यूटीफुल आइलैंड है जहाँ पे आपको जाना ही जाना चाहिए when you are visiting Philippines. And lastly आपका ट्रिप खत्म करने के लिए आप सीबू जा सकते हैं और वहाँ से आप बोहोल एक्सप्लोर कर सकते हो, एज वेल एज वहाँ पे दो दिन और भी काट सकते हो एंड वहाँ से आप रिटर्न आ सकते हो आइदर डायरेक्टली फ्रॉम सीबू या मनीला से वापस।
तो अभी बात कर लेते हैं कि आपको कितना दिन का फिलीपीन का ट्रिप प्लान करना चाहिए और करस्पॉन्डिंगली उसका खर्चा आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। सो, देखिए, आपको एक चीज़ बता देता हूँ, फिलीपीन एक ऐसी कंट्री है जो आप एक ट्रिप में कभी पूरी देख नहीं पाओगे। ये प्रीटी मच इंडिया जैसी है, बहुत डाइवर्सिटी है, तो आपको बहुत बार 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 जाने का मन करेगा एंड क्यों नहीं, it is a very beautiful country.
तो फिर भी आप फर्स्ट टाइम जब आप जा रहे हो ना, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि मिनिमम आप फाइव टू सेवन डेज का ट्रिप रखिए, यानी कि फाइव नाइट सिक्स डेज या सिक्स नाइट सेवन डेज का ट्रिप रखिए, जिसमें आप दो से तीन मेजर जगह जाके एक्सप्लोर कर पाओगे। सो, आपको इसके हिसाब से बजट, जैसे मैंने आपको पहले पार्ट ऑफ the video में मैंने बताया, तो अगर आप एज अ बैकपैकर जा रहे हो तो पंद्रह से बीस हज़ार रुपया आपका फाइव टू सेवन डेज का हो जाएगा इन that price point. अगर आप एज अ फैमिली जा रहे हो तो anywhere between seven fifty thousand rupees आप पकड़ लीजिए, जिसमें आपका स्टे, खाना पीना या round about seventy thousand on the higher side हो जाएगा for a family of four. And उसके बाद में अगर आप लग्जरी ट्रैवल के हिसाब से जा रहे हो, हनीमून के प्लान, तो स्काई is the limit. आप जितना आगे आगे जाओगे वैसे इंडिया में आपको कैसे एक्सपीरियंसेस है वैसे सिमिलर आपको एक्सपीरियंसेस वहाँ पे मिलेंगे। एक छोटा सा फुटनोट इसमें ऐड करना चाहूँगा कि अगर आपको यहाँ की ट्रिप की सेल्फ प्लानिंग करने में थोड़ी दिक्कत हो रही होगी ना, तो मैं हाईली रिकमेंड करूँगा कि आप कोई टूर कंपनी को कांटेक्ट कीजिए and let them plan it out for you including your visa. वहाँ पे आपको पूरी गाइडेड टूर्स का बंदोबस्त कर लेगा। ऑनलाइन इसमें ज़्यादा मत जाइए, मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि ऑफलाइन कोई टूर ऑपरेटर के साथ बैठ के सामने सामने डिस्कशन कीजिए, तो आपको पूरा प्राइस और प्राइस पॉइंट विथ नेगोशिएशन काफ़ी आसान पड़ जाएगा when you are planning the trip to Philippines. So that was the video guys, I hope you really enjoyed this video, क्योंकि मैंने पूरी कोशिश की इसमें आपको बताने के लिए कि फिलीपींस के एक ट्रिप में आप क्या क्या कर सकते हो। बट एज it is कि ट्रैवल हमेशा एक डेफिनेटिव चीज़ नहीं रहती है, बार बार आप जितने जगह पे जाओगे वापस वापस ऐसा लगेगा कि हर जगह पे आपने कुछ ना कुछ मिस किया है। तो ये वीडियो पसंद आया होगा तो please do not forget to like this video, comment and share with your friends guys. और अगर फैमिली के साथ नहीं जुड़े हो तो नीचे सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और जुड़ जाइए। तभी तक स्टे सेफ, मिलते हैं जल्द। traveling banda आउट।